क्या आप विदाउट इन्वेस्टमेंट ads देख के पैसे कमाना चाहते हैं? क्या आप ये चाहते हैं कि आप किसी एक ऐसी कंपनी के साथ जुड़ जाएं जो आपको रियल में पैसे भी देती हो और वो कंपनी भी ऑथेंटिक हो, रियल हो, ऑर्गेनिक हो? तो अगर आप ये काम करना चाहते हैं तो चलिए मेरे साथ, मैं आपको बताती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, this is sheeza rana। क्या हाल चाल है आप सब लोगों के? I hope कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो मैं आपको बताने जा रही हूँ आज एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में, आज एक ऐसी वेबसाइट के बारे में कि जिसके ऊपर अगर आप काम करते हैं तो आप अपनी साइड हसल या आप कह लें कि पार्ट टाइम जॉब के लिए ये बेहतरीन है कि इसमें आप कोई बहुत ज़्यादा लखपति या करोड़पति नहीं बन सकते, लेकिन ये है कि आप इससे अपनी पॉकेट मनी निकाल सकते हैं साइड साइड पे रह के, ये छोटा सा काम करके, छोटे छोटे से ads देख के, क्लिक्स करके आप यहाँ से अर्निंग कर सकते हैं। और ये भी आपकी अच्छी खासी बन जाती है क्योंकि वो जो आप ads देखते हैं उसकी अमाउंट आपको डॉलर्स में मिलती है और जब वो डॉलर्स पाकिस्तानी रुपीस में कन्वर्ट होकर आपको मिलता है तो वो एक अच्छी अमाउंट बन जाती है। आज की ये जो वेबसाइट है, अगर मैं ये कहूँगी ये आपके लिए किसी गिफ्ट से कम नहीं है तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि इतनी पुरानी वेबसाइट है और इतनी वेरीफाइड वेबसाइट है कि अगर हम इसको ट्रस्ट पायलट पे चेक करें या इसका हम स्पैम स्कोर देखें तो वो बिल्कुल ज़ीरो के बराबर है। मतलब ये कि अगर आप यहाँ से विड्रॉ लेते हैं तो ये आपको पैसे भी देती है, बीच में कोई और इस तरह की ड्रामेबाजियाँ नहीं लगाती जिस तरह की बहुत सारी वेबसाइट्स करती हैं कि ये वाली आ, हमारी रिक्वायरमेंट फिल करें तो उसके बाद मिलेगा, या हमें पहले आप पैसे दें उसके बाद हम आपको देंगे। तो इस तरह का कोई भी सीन नहीं है। विदाउट इन्वेस्टमेंट आपने काम करना है और तालीम तो आपको पता है कि इसके लिए कोई ज़्यादा मायने नहीं रखती। अगर आप थोड़ा बहुत भी पढ़े लिखे हैं, इंग्लिश पढ़ लिख लेते हैं तो आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। अदरवाइज़ वैसे कंप्लीट प्रोसीजर मैं आपको बताने जा रही हूँ और कमाना भी बताऊंगी और ये भी बताऊंगी कि किस तरीके से आपने ज़ीरो से अपनी अमाउंट को बढ़ाना है, कैसे ads देख के आपने अपने वॉलेट में वो पैसे जमा करने हैं और फिर उनको निकलवाना है। सारी चीज़ें बताऊंगी, बीच में से स्किप करेंगे तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम होगी और फिर आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछेंगे, तो इसलिए वीडियो को एक दफ़ा ध्यान से देख लीजिएगा, कोई भी क्यूरी आपकी नहीं रहेगी। काम इसके ऊपर आपने इतना आसानी से करना है कि सबसे पहले आपने लॉगिन करना है, फिर अपना अकाउंट बनाना है, फिर ads देखने हैं और उसके बाद आपने मनी विड्रॉ करवानी है। इतना आसान काम है, चार स्टेप में आपका ये काम होता है। अगले छः सात मिनट में मैं आपको ये प्रैक्टिकली करके दिखाने लगी हूँ कि वाकई ये चार स्टेप थे और इसी तरीके से आपने अर्निंग करनी थी। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि आपके थोड़े बहुत भी डॉलर्स हो जाते हैं तो आप यहाँ से मनी विड्रॉ करवा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं उस वेबसाइट की तरफ, मैं आपको बताती हूँ आपने ये काम कैसे करना है। आप ये काम मोबाइल पे भी कर सकते हैं और laptop पे भी कर सकते हैं। अगर आप ये काम मोबाइल से करना चाहते हैं तो क्रोम ओपन करने के बाद जब आपने वेबसाइट ओपन करनी है तो साइट पे आपको थ्री डॉट का ऑप्शन नज़र आता है, वहाँ पर क्लिक करेंगे तो नीचे आपको डेस्कटॉप मोड का ऑप्शन नज़र आएगा। आपने उसके ऊपर क्लिक करना है तो आपके मोबाइल का भी इंटरफेस बिल्कुल वैसा हो जाएगा जैसे आपके laptop का होता है। तो अभी मैं laptop से आपको करके दिखा रही हूँ, आप ये मोबाइल से भी कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं इस वेबसाइट की तरफ और मैं बताती हूँ आपने यहाँ पर काम कैसे करना है। लेकिन इससे पहले अगर आपने यूट्यूब पर इस चैनल freelancing with sheeza rana को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि आने वाली कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं हो। इसके अलावा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कीजिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए चलते हैं वेबसाइट की तरफ। तो यहाँ पर देखिए मैंने वेबसाइट ओपन कर ली है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर क्लिक करके आएंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पर देखिए इन्होंने लिखा हुआ है click and publish adverts and earn money online. उसके बाद ये नीचे देखिए लिखा हुआ है work and earn money online. उसके बाद ये नीचे देखिए get paid for your work per click, और उसके बाद free to join and quick sign up, मतलब कि जल्दी से साइन अप हो जाता है और कोई आपको पैसे नहीं देने पड़ेंगे ज्वाइन करने के लिए, ये कम्प्लीटली फ्री है। उसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ये पब्लिशर्स, पब्लिशर्स और दूसरी तरफ एडवर्टाइजर्स लिखा हुआ है। यहाँ पर आप देख रहे हैं पब्लिशर्स में लिखा हुआ है पब्लिश ads और गेट पेड online और get paid instantly, withdraw your balance and quick and free start. और अगर एडवर्टाइजर्स वाले बॉक्स में देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ है advertise और your website, improve your site SEO, pay only for clicks, minimum deposit five dollar. ये आपके काम का नहीं है। आपने ये जो दूसरे वाला बॉक्स है यानी पब्लिशर्स अकाउंट है, इसकी तरफ आना है और आपने अपना अकाउंट भी इसी पर ही बनाना है। लेकिन अकाउंट बनाने से पहले मैं चाहती हूँ कि मैं आपको इस वेबसाइट की रेटिंग दिखा दूँ, इसका ट्रस्ट स्कोर दिखा दूँ जो ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि ट्रस्ट पायलट हमें कहती है। यहाँ पर मैंने उस वेबसाइट का लिंक जो है वो कॉपी किया और कॉपी करके ट्रस्ट पायलट पे पेस्ट किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इसके रिव्यूज़ 4.7% इसकी रेटिंग आ रही है और इकतीस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने इसको रिव्यू दिए हैं और यहाँ पर ये वेरीफाइड कंपनी लिखा हुआ आ रहा है। तो ये आपको यहाँ से अच्छे तरीके से पता चल गया कि ये कंपनी वेरीफाइड है और ट्रस्ट पायलट एक ऐसी वेबसाइट है जो तमाम वेबसाइट्स और एप्लीकेशंस का रिव्यूज़ करती है और ऑनेस्ट रिव्यूज़ होते हैं इनके, और ये जो भी पब्लिश करती है किसी भी वेबसाइट के बारे में उसको हमेशा अथेंटिक माना जाता है। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ अब आपने यहाँ पर अकाउंट कैसे बनाना है। ये साइन अप के ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ से आपने पब्लिशर अकाउंट को सिलेक्ट करना है। जैसे ही मैंने पब्लिशर अकाउंट के ऊपर क्लिक किया और यहाँ पर देखिए इस तरीके का इंटरफेस मेरे सामने आ गया है। अब यहाँ पर आपको डिटेल्स नज़र आ रही हैं, आपने अपना फुल नेम देना है, लास्ट नेम, फर्स्ट नेम, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ देनी है, उसके बाद आपने अपना एड्रेस बताना है, फिर सिटी और उसके बाद ये कि आप कहाँ पर रहते हैं, कंप्लीट एड्रेस आपने बताना है। उसके बाद अगर आप ये देखें यहाँ पर जो ये ज़िप कोड लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पर आपने अपना ज़िप कोड लिखना है, वो आप अपना गूगल पे सर्च करके आपने अपने सिटी का नेम लिखना है। जैसे अगर आपका सिटी लाहौर है या मुल्तान है और उसके आगे आपने लिखना है Lahore zip code, Multan zip code, इस तरह से आपने लिखना है। आपके सामने बहुत सारे ज़िप कोड आ जाएंगे, आपके सिटी के हिसाब से बड़ा सिटी है तो ज़्यादा आएंगे, अगर छोटा सिटी है तो कम आएंगे। तो आपने उसमें से कोई भी जो आपके एरिया के नज़दीक लगता है या जो मशहूर है, जो जीपीओ जिप कोड होता है, आपने वो वाला लिख लेना है। उसके बाद यहाँ पर ये जो योर फ़ोन नंबर आ रहा है और इन्होंने बोला है कि इंटरनेशनल फॉर्मेट होना चाहिए। तो इंटरनेशनल फॉर्मेट क्या होता है? इंटरनेशनल फॉर्मेट होता है बेसिकली कि इसमें आपने जो नंबर देना होता है अपना, उसका फॉर्मेट आपने ऐसे लिखना होता है कि जैसे हम लिखते हैं नाइन टू प्लस नाइन टू और उसके बाद ट्रिपल थ्री और कोई भी हमारा आगे जो भी नंबर आता है वो लिखते हैं। तो ये जो प्लस नाइन टू होता है उसकी जगह आपने लिखना है डबल ज़ीरो नाइन टू और उसके बाद लेट्स सपोज अगर आपका कोई यू फ़ोन का नंबर है तो आपने फिर ट्रिपल थ्री और उसके बाद आपने बाकी अपना नंबर लिखना है। इस तरीके से आपने अपना फॉर्मेट लिखना है ये वाला। उसके बाद आपने अपनी ईमेल सेलेक्ट कर लेनी है, जो भी आपने अपना ईमेल एड्रेस देना है पहले आप अपना ईमेल एड्रेस दीजिएगा, उसके बाद उसको कंफर्म कर दीजिएगा। उसके बाद पासवर्ड आ गया। पासवर्ड में आपने क्या करना है, पासवर्ड को आपने अपना स्ट्रॉन्ग रखना है। अगर आप अपना पासवर्ड स्ट्रॉन्ग नहीं रखते तो ये आपकी जो आप फॉर्म फिल कर रहे हैं, ये जो अकाउंट बना रहे हैं, इसको ये रिजेक्ट कर देंगे। और स्ट्रॉन्ग कैसे करना है, स्ट्रॉन्ग आपको इस तरीके से करना है कि आपने अल्फ़ाबेट के कैपिटल लेटर्स भी लिखने हैं और स्मॉल लेटर्स भी लिखने हैं। उसके बाद आपने यहाँ पर सिंबल्स भी यूज़ करने हैं और इसके अलावा आपने न्यूमेरिकल वर्ड्स भी यूज़ करने हैं। जब आप इनका मिक्सचर बना के लिखते हैं, एक पासवर्ड ऐसा सेट करते हैं तो वो स्ट्रॉन्ग होता है, तो फिर ये आपका अकाउंट वेरीफाई करते हैं। वीक और मीडियम में ये नहीं करेंगे। तो आपने अपने अकाउंट को स्ट्रॉन्ग रखना है और उसके बाद आप अपना ये पासवर्ड कहीं पर सेट भी रखिएगा ताकि आप इसको भूलें नहीं। उसके बाद आप ये देखिए अकाउंट सिक्योरिटी में ये वापसी सिक्योरिटी के लिए मज़ीद क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। यहाँ से आप अपना कोई भी क्वेश्चन सेलेक्ट कर सकते हैं। लेट्स सपोज मैं यहाँ से कर रही हूँ, कौन सा करना चाहिए, लेट्स सपोज मैं यहाँ से ये करती हूँ which city were you born in, ठीक है। तो यहाँ से आपने अपना कोई भी एक क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपने उसका ओरिजिनल आंसर लिखना है। जब आप आंसर लिखेंगे तो अगर आपके पास ऐसा कभी होता है आपके साथ कि आप अपना अकाउंट भूल जाते हैं या आपको अपना पासवर्ड याद नहीं रहता, तो ये सिक्योरिटी क्वेश्चंस आपको आपका अकाउंट रिकवर करने में मदद करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये पूछ रहे हैं कि where did you find us, तो आपने बता देना है, गूगल कर लीजिए, याहू, जहाँ से भी आपने इनके बारे में सुना होगा आपने वो बता देना है। उसके बाद आपने कैप्चा टाइप करना है और I agree करके आपने ये सबमिट कर देना है। जैसे मैंने रजिस्टर्ड के ऊपर क्लिक किया तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस मेरे सामने आया। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्रिएटिंग योर अकाउंट लिखा हुआ आ रहा है। ये थोड़ा सा टाइम लेगा और उसके बाद ये जैसे ही फिल होता है तो मैं आपको दिखाती हूँ कौन सा पेज ओपन होके आता है। तो यहाँ पर देखिए ये मुझे कह रहे हैं congratulations, welcome to star clicks. अब यहाँ पर ये मुझे कह रहे हैं कि इन्होंने एक एक्टिवेशन ईमेल सेंड की है जो मैंने शुरू में अपनी जीमेल डाली थी उस वाले एड्रेस पे। अब मैंने वहाँ पर जाना है और वहाँ पर जो ईमेल आई होगी वहाँ पर एक्टिवेशन लिंक मिला हुआ होगा, वहाँ पर सिंपली क्लिक करेंगे तो हमारा अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा और वो हमसे लॉगिन मांगेगा। चलिए मैं आपको करके बताती हूँ।
तो यहाँ से देखिए मैं अपनी जीमेल में आ गई और यहाँ पर मुझे लिखा हुआ मिल रहा है एक्टिवेट अकाउंट नाउ। यहाँ पर इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है तो ये सिंपली हमें उस पेज पर ले जाएगा जहाँ से हमने अपने अकाउंट में अगेन लॉगिन करना है। अब लॉगिन कैसे करना है, जो अभी मैंने आपके सामने पासवर्ड सेट किया था और जो जीमेल डाली थी वहाँ से मैंने अपनी वो जीमेल और पासवर्ड डालना है और उसके बाद कैप्चा टाइप करके एग्री कर देना है। जैसे ही साइन इन पे क्लिक करूँगी तो आ, मेरे पास मेरी आईडी खुल के आ जाएगी जो मैंने अभी अकाउंट बनाया था star clicks पे। तो यहाँ पर देखिए ये सारी आईडी मेरे सामने खुल के आ गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा नेम लिखा हुआ है। यहाँ पर आप देखिए बिल्कुल ऊपर जहाँ पर अकाउंट ओवरव्यू लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको बैलेंस ज़ीरो डॉलर नज़र आ रहा है और अगर हम रेफरल्स की बात करें तो यहाँ पर भी ज़ीरो डॉलर नज़र आ रहा है। अब मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से आपने ads देख के अपना ये बैलेंस बढ़ाना है और फिर यहाँ से अमाउंट विड्रॉ करवानी है। अब यहाँ पर देखिए पे पर क्लिक ऐड, मतलब ये कि आपने एक दफ़ा एक ऐड के ऊपर क्लिक करना है और उसके उसके हवाले से जितनी आपकी अमाउंट बनती जाएगी वो आपके अकाउंट में आती जाएगी। यहाँ पर आप देखिए मेरा अभी अकाउंट बैलेंस ज़ीरो शो हो रहा है। अब मैं यहाँ से ads के ऊपर क्लिक करती हूँ तो ये देखिए ये ऐड खुला है। इसको स्क्रॉल करें या नहीं करें ये आपकी मर्ज़ी है। अब यहाँ से मैं इसको बैक कर दूँगी और दोबारा से अगला ऐड खोलूँगी। अब यहाँ पर देखिए मेरे पास चार ऐड रह गए हैं। अब मैं अगले को खोल लेती हूँ। यहाँ पर देखिए ये मैंने नेक्स्ट ऐड को ओपन किया, अब मैंने इसको भी बंद कर दिया। अब ये देखिए मैं थर्ड खोल रही हूँ। इसी तरीके से आपने जितने भी ads आपको अवेलेबल होंगे आपके पेज पे, आपने वो सब ads देख लेने हैं और उसके साथ साथ आप देखिए कि साइट पे मेरा रेवेन्यू इंक्रीज़ होता जा रहा है। इसी तरीके से आप जितने ऐड देखते जाएंगे उसी तरीके से आप अर्न करते जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने तमाम ads देख ली हैं और ये मुझे वेल डन कह रहे हैं और ये कह रहे हैं कि आपने तमाम ads देख ली हैं। अब जैसे ही नेक्स्ट ads अवेलेबल होते हैं कल के लिए तो वो आपको बता देंगे। उसके अलावा यहाँ पर एक और ऑप्शन है कि अगर आप यहाँ पे चार डॉलर स्पेंड करके आप अगर मेंबरशिप ले लेते हैं जो गोल्ड मेंबरशिप है तो उसमें आपको ads ये ज़्यादा देंगे और यहाँ से वो आपको बता रहे हैं कि आप छः डॉलर तक डेली कमाएंगे। लेकिन मैं अभी आपको ये चीज़ सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप यहाँ से डॉलर दें और उसके बाद फिर यहाँ से डॉलर अर्न करें। तो ऐसा काम आपने नहीं करना, विदाउट इन्वेस्टमेंट ही आपने काम करना है। उसके अलावा एक और तरीका है जिसके ज़रिए आप अर्निंग कर सकते हैं, वो क्या है, यहाँ पर देखिए ये रेफरल्स का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आपने रेफरल्स के ऊपर क्लिक करना है और कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पर ये आपको चार रेफरल्स दे रहे हैं, आपके ये तमाम चार रेफरल्स हैं। अगर आप ये किसी को शेयर करते हैं अपने फेसबुक के ज़रिए या व्हाट्सएप के ज़रिए, तो कोई भी बंदा जो ज्वाइन करेगा इन रेफरल लिंक्स के ज़रिए उसकी अर्निंग आपको मिलेगी। उसके बाद हम बात करते हैं कि आपने पेमेंट निकलवानी कैसे है। यहाँ पर देखिए बैलेंस विड्रॉ फॉर्म आ रहा है, यहाँ पर पे आउट मेथड आ रहा है। अगर हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए पेपाल, बिटकॉइन, बैंक ट्रांसफ़र और वेस्टर्न यूनियन आ रहा है। हमारे लिए सबसे सूटेबल है बैंक ट्रांसफ़र, बैंक ट्रांसफ़र आपने यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ये बैंक की डिटेल्स आपने डालनी कैसे है, उसके लिए सिंपली आप आ जाइए सेटिंग्स पे और सेटिंग्स पे आने के बाद ये बैंक अकाउंट आ रहा है, यहाँ पर आपने क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर देखिए ये आपका बैंक नेम आ रहा है, बैंक कंट्री आ रहा है, bank city, bank address, account name. आपने अपने बैंक की तमाम डिटेल्स डाल लेनी है। आईबीएन का भी आपको पता है, अगर नहीं पता तो आप गूगल कर सकते हैं। और स्विफ्ट कोड जहाँ पर ये लास्ट में पूछ रहे हैं उसका सीन ये है कि आपने या तो गूगल कर लेना है या फिर आपने अपने बैंक की ब्रांच से मालूम कर लेना है कि स्विफ्ट कोड क्या है आपके बैंक का, वो आपको बता देंगे। तो इस तरीके से आपने यहाँ से ads देख के अर्न करना है और अपने अपनी अमाउंट विड्रॉ करवा लेनी है।
आई होप कि आपको सब अच्छे तरीके से समझ आ गया है। इस तरीके से आप यहाँ पर अर्निंग कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी ऑनलाइन सर्वे के हवाले से, वहाँ से बहुत सारे लोगों ने अर्निंग की थी। अगर आप इसी तरह का काम यानी कि आसान सवालों के जवाब दे के सर्वेस के ज़रिए पैसे कमाना चाहते हैं तो इस वीडियो को वॉच कीजिएगा। यहाँ से भी आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, लेकिन वो अच्छी खासी अर्निंग आपकी पार्ट टाइम अर्निंग होगी, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।